Hello everyone, आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आज की इस नई वीडियो में। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो तीस मार्च को होने वाला है, तो आपने उम्मीद है कि एग्ज़ाम की तैयारी कर ली होगी। अगर फिर भी कोई कमी रह गई है तो कुछ दिन रह चुके हैं, आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर लीजिएगा, क्योंकि इस बार जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी जो है वो हार्ड होने वाला है, क्योंकि दो लाख से भी ज़्यादा जो स्टूडेंट है इसमें रजिस्टर हो चुके हैं, तो इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो एग्ज़ाम की बात करूँ, पेपर पैटर्न की बात करूँ, तो पेपर पैटर्न ईजी भी हो सकता है, टफ भी हो सकता है, मॉडरेट भी हो सकता है। डिपेंड्स करता है कि अगर आपने स्टडी की है तो आपको जो पेपर है वो इजी लगेगा। इसलिए आप जो भी स्टडी की है आपने टेंथ में, एट्थ में, उसके अकॉर्डिंग ही आपको जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन है वो आएंगे। एग्ज़ाम में जाने से पहले या फिर एग्ज़ाम में कुछ ऐसी बातें जो आपने नहीं करनी है, यानी कि कोई ऐसी मिस्टेक नहीं करनी है जिससे कि आपके नंबर कम हो जाएं या फिर आप नॉट एलिजिबल हो जाएं,
तो जो वो कौन-कौन सी बातें हैं जिनका आपने ध्यान रखना है वो आपको आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो सबसे पहली जो चीज़ है कि आपने एग्ज़ाम में समय पर पहुंच जाना है। फर्स्ट थिंग जो है वो कि आपने एग्ज़ाम में टाइम पर पहुंचना है। ऐसा ना हो कि आप लेट हो जाएं। आपको एग्ज़ाम में जो टाइम है वो दस बजे शुरू हो जाएगा। अगर आप एग्ज़ाम में लेट पहुंचेंगे, पहली बात तो आपको एंट्री नहीं होगी। मान लीजिए आपकी एंट्री हो भी जाती है तो आपका जो एग्ज़ाम में जो थ्री आवर्स का समय है वो कम रह जाएगा, आप पूरा पेपर अटैम्प्ट नहीं कर पाएंगे। तो फर्स्ट चीज़ ये है, ये गलती आपने बिल्कुल नहीं करनी है। अपने समय पर ही स्कूल में पहुंचना है। कोई ट्रैफिक हो सकती है, कोई और प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए कोशिश करिएगा कि टाइम पर ही आपने एक घंटा पहले अपने एग्ज़ाम सेंटर में पहुंच जाना है। सेकंड चीज़, कुछ स्टूडेंट जो हैं वो मिस्टेक करते हैं या फिर भूल जाते हैं, वो अपना जो एडमिट कार्ड है वो घर पर भूल जाते हैं, तो जिसके कारण उनको परेशानी हो सकती है। आप अपना जो एडमिट कार्ड है उसकी एक दो तीन जो फ़ोटोकॉपी है वो ज़रूर करके रखिएगा। कई बार एक कॉपी गुम हो गई है तो आप दूसरी कॉपी ले सकते हैं, तो इसलिए आप एक दो कॉपी ज़रूर एक्स्ट्रा करके रखिएगा। इसके अलावा आप अगर एग्ज़ाम सेंटर में जाएंगे, वहाँ पर आपका एडमिट कार्ड सबमिट हो भी जाएगा तो आपके पास दो तीन कॉपीज़ होंगी, तो आपको बाद में जब रिज़ल्ट आएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये बात का भी आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो चीज़ है, जब आप एग्ज़ाम सेंटर में जाएंगे तो बिल्कुल टेंशन फ्री होके जाना है। दिमाग में किसी भी तरह की कोई भी टेंशन नहीं रखनी है। आपको एग्ज़ाम चाहे आता है चाहे नहीं आता है, आपने बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। रिलैक्स माइंड होकर अपने एग्ज़ाम सेंटर में जाना है, अपनी सीट प्राप्त करनी है, अपना क्वेश्चन बुकलेट देखना है। जो क्वेश्चन बुकलेट देखोगे आप, जो भी क्वेश्चंस आते हैं पहले उनको अटैम्प्ट करना है। बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्वेश्चन पेपर पेपर को देख के आराम से अपना जो पेपर है वो करना है। नेक्स्ट जो चीज़ है, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो है O M R sheet. O M R sheet सिर्फ आपको एक पेज मिलेगा, एक पेज में कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए।
उसमें आपने अपना रोल नंबर, नेम, सारी जो चीज़ें हैं वो अच्छे से सही से फिल करनी है। सर्कल जो है वो अच्छे से डार्क करने हैं। जो भी क्वेश्चन आपने करना है वही क्वेश्चन सीरियल नंबर के आगे आपने उसको सर्कल करना है। एक सीरियल नंबर के आगे दो सर्कल नहीं करने हैं या तीन सर्कल नहीं करने हैं, और सर्कल भी अच्छे से प्रॉपर डार्क करने हैं, ये बात का आपने ध्यान रखना है। इसके अलावा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि आपका ओ एम आर शीट में सिग्नेचर होना ज़रूरी है। अगर सिग्नेचर नहीं होगा तो आप रिजेक्ट हो सकते हैं, आप नॉट एलिजिबल हो सकते हैं। तो आपने ओ एम आर शीट पर अपने जो सिग्नेचर है वो ज़रूर करने हैं, ये बात का आपने ध्यान रखना है। कुछ स्टूडेंट जो है वो भूल भी जाते हैं, जिससे कि बाद में उनका जो रिजल्ट है वो लेट हो, हो जाता है। इस बात का भी आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आपने एग्ज़ाम में ध्यान रखनी है। इसके अलावा मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ जो है कि एग्ज़ाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आपने 150 में से 150 ही क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट करने ही करने हैं। इस बात का आपने ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि 180 क्वेश्चन है तो आपने 150 करके आने हैं या 100 करके आने हैं, पूरा पेपर आपने करके आना है, 150 क्वेश्चन करके ही आने हैं, चाहे क्वेश्चन आते हैं चाहे क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो पहले अटेम्प्ट करना है जो क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद आप अपनी तरफ से जो भी क्वेश्चन के आंसर है वो कर सकते हैं। तो आपको इस बार जो क्वेश्चन पेपर पैटर्न है वो चेंज हुआ है, यानी कि मेरिटोरियस स्कूल का जो पेपर पैटर्न था वो अब चेंज हो चुका है। स्कूल ऑफ एमिनेंस और मेरिटोरियस का दोनों का सेम पैटर्न है, उसके अकॉर्डिंग ही आपने अपनी तैयारी करके जानी है। इसके अलावा जो आपको क्वेश्चंस आएंगे वहाँ पे कोशिश करनी है कि आपने अपने क्वेश्चन ही करने हैं, आप किसी से देख के क्वेश्चन के आंसर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सभी के जो क्वेश्चन हैं वो आगे पीछे होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप आ, को लगे या आपने Sample Paper देखे हों, कुछ कमेंट्स भी आए थे कि सभी का आंसर बी आ रहा है तो इसका मतलब है कि क्वेश्चन के जो आंसर है वो बी ही, अगर ये तुक्का लगाना है तो बी आंसर जो है वो लगाना चाहिए, ऐसा नहीं होगा। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है, आपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही आंसर को टिक करना है। अगर नहीं भी आता है तो भी सो, थोड़ा सोच समझ के आपने उसका जो आंसर है वो करना है। तो ये बात का भी आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। इसके अलावा आपने जैसा कि एडमिट कार्ड में भी लिखा है, आपने भी स्टडी कर लिया होगा कि आपने O M R sheet question booklet पर कहीं पर भी अपना जो नेम है वो नहीं लिखना है, इस बात का भी आपने अपना है। ओ एम आर शीट में जहाँ पर आपका नाम लिखा होगा वहीं पर आपने अपना जो नाम है वो लिखना है, कहीं और नाम नहीं लिखना है, कहीं एक्स्ट्रा कुछ भी फिल नहीं करना है। ओ एम आर शीट में जहाँ पर नाम लिखा है वहीं पर फिल करना है। इसके अलावा जो आपकी क्वेश्चन बुकलेट होगी वहाँ पर कहीं पर भी आपने अपना जो नाम है वो नहीं लिखना है।
इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस आए थे कि आपने यूनिफॉर्म में जाना है या फिर विदाउट यूनिफॉर्म में जाना है। तो देखिए इसमें कुछ कंपलसरी नहीं है, आप यूनिफॉर्म में भी जा सकते हैं, विदाउट यूनिफॉर्म में भी जा सकते हैं। यूनिफॉर्म में जाएंगे तो आपको बेस्ट रहेगा कि आप गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट हैं या फिर आप प्रॉपर यूनिफॉर्म में जाएंगे तो आपको इक्वलिटी हो जाएगी कि जो भी स्टूडेंट्स जाएंगे आपके साथ में जाएंगे स्कूल के स्टूडेंट। तो अगर आप यूनिफॉर्म में नहीं जाते हैं या विदाउट ड्रेस भी जाते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपनी अकॉर्डिंग जो भी आपको सूटेबल लगता है वो ड्रेस लगा के आप जा सकते हैं। तो कोशिश करिएगा कि जो पेन आप साथ में लेके जाएंगे वो लेके जाएंगे वो रनिंग होने चाहिए, चलते होने चाहिए। एक एक्स्ट्रा जूस साथ में लेके जाइएगा, पेंसिल साथ में लेके जाइएगा, रेजर साथ में लेके जाइएगा। ये कुछ चीज़ें जो है वो आप साथ में कैरी ज़रूर करके लेके जाना। इसके अलावा स्मार्ट वॉच वगैरह कुछ नहीं लेके जानी है, वहाँ पर आपको रूम में एक वॉच जो है वो मिल जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आपको टाइमिंग पता चलती जाएगी, या फिर जो वहाँ पे इन्विजिलेटर होंगे वो भी आपको टाइमिंग के बारे में बताते रहेंगे। तो ये कुछ बातें हैं जिनका आपने ध्यान रखना है एग्ज़ाम में जाने से पहले और एग्ज़ाम में। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो भी एक है कि आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए। आपने बिल्कुल कॉन्फिडेंस में जाना है कि आपने एग्ज़ाम को क्लियर करना ही करना है, school of eminence में या फिर मेरिटोरियस स्कूल में, जिसमें भी आपने जाना है वो आपके मन में होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आपने ये अटैम्प्ट पेपर करना ही करना है, क्लियर करना ही करना है और नेक्स्ट जो भी आपने एडमिशन जो है वो लेनी ही लेनी है। तो जब आपका एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद भी मैं आपको अपडेट जो है वो देता रहूँगा। एग्ज़ाम का रिज़ल्ट कब आएगा, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने हैं, आपकी काउंसलिंग कैसे होगी, काउंसलिंग में क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, कितनी फ़ीस होगी, सारी चीज़ें जो है वो मैं एग्ज़ाम के बाद आपको बताऊंगा। क्योंकि अभी मैं जो चीज़ें बताऊंगा फिर आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो सारा होच-पोच हो जाएगा, इसलिए आप जस्ट अब एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए और अपना जो एग्ज़ाम है अच्छे से दीजिए। मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक है। जितने भी स्टूडेंट्स मेरे चैनल पर बने हुए हैं या हमारी वीडियोस को देखते हैं, आ, मैं दिल से कामना करता हूं कि आप सभी का जो एग्ज़ाम है वो क्लियर हो जाए और आपको अपने चॉइस में स्कूल में जो भी आपका चॉइस का स्कूल है, school of eminence या फिर जो मेरिटोरियस स्कूल है, वहाँ पर आपको जो एडमिशन है वो मिल जाए। तो मेरिटोरियस स्कूल और school of eminence दोनों का जॉइंट एंट्रेंस एग्ज़ाम है, जिन्होंने बोथ फिल किया है तो उनके पास तो दोनों ही ऑप्शन जो हैं वो अवेलेबल हैं, किसी भी स्कूल में वे वो जा सकते हैं। तो आज की वीडियो में यही सब अपडेट्स थी। जल्दी मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।